नमस्कार दोस्तों, 3 मार्च 2021 के daily news analysis burning news discussion में आपका स्वागत है। Press information bureau, press trust of India, the Hindu, Indian Express, इन सब की इंपॉर्टेंट वीडियोस, इन सब की इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं आपको पूरा तरीके से यहाँ पे बताऊंगा। भाई Spectrum Auction यहाँ पे कंडक्ट कराया गया। Spectrum Auction के जो बेसिक्स हैं मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूँ। Spectrum, bunch of radio waves, ये क्या होता है, frequency modulation, AM, Bluetooth, WiFi, telecom, ये कैसे काम करते हैं, वेवलेंथ का कंसेप्ट, एम्पलीट्यूड, फ्रीक्वेंसी, स्पीड, ये सब मैं इस वीडियो में समझा चुका हूँ। तो Spectrum Auction, मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको ये वीडियो मिल जाएगी। एक और मैंने वीडियो बना रखी है Spectrum एलोकेशन पे। यहाँ पे टू जी टेक्नोलॉजीज क्या होती हैं, थ्री जी क्या होती हैं, फोर जी क्या होती हैं, फाइव जी क्या होती हैं, कब कब Spectrum Auctions पहले कराए गए हिस्ट्री में, कौन से सरकार को कितना पैसा मिला, इन सब चीज़ों के बारे में मैंने इस वीडियो में बात की है। तो आप ये दो वीडियोस देख लो तो आपको थोड़े बेसिक्स पता चल जाएंगे। और यही जो Spectrum Auction था वो ट्यूसडे को कंक्लूड कराया गया और इससे सरकार को मिले 77,814.8 करोड़ रुपीस। जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा था उससे ज़्यादा ही पैसा सरकार के पास आ गया है। आश्चर्य की बात यह थी कि केवल तीन प्लेयर्स ने पार्टिसिपेट किया इन ऑक्शंस में। मुकेश अंबानी लेड रिलायंस जियो ने से 488.35 मेगाहर्ट्ज Spectrum खरीदा 57,000 करोड़ का लगभग। भारतीय एयरटेल ने 355 मेगाहर्ट्ज Spectrum खरीदा लगभग 18,700 करोड़ का। वोडाफोन आइडिया ने केवल 11.8 मेगाहर्ट्ज का Spectrum खरीदा लगभग 1994 करोड़ रुपीस का। तो ये जो स्पेक्ट्रम्स हैं ये इनको एलोकेट किए जाएंगे कितने साल के लिए, 20 साल के लिए। ओके भाई, अगर आप देखो तो ओवरऑल इस बार जो Spectrum Auction कंडक्ट करवाया गया था, यहाँ पे जो टोटल फ्रीक्वेंसी बैंड्स ऑफर किए गए थे वो किए गए थे 2308.8 मेगाहर्ट्ज के। ओके, और सरकार ने बोला था कि ये जो टोटल बैंड्स है अगर ये सारे बिक जाते हैं तो सरकार के पास लगभग 3.92 लाख करोड़ आएगा। हालांकि बिड्स केवल 855.6 मेगाहर्ट्ज के लिए आई हैं, यानी 37% ऑफ the Spectrum के लिए आई हैं, और उसके लिए लगभग 77,800 करोड़ रुपए सरकार के पास आ जाएंगे। प्रीमियम 700 मेगाहर्ट्ज का जो बैंड था और 2500 मेगाहर्ट्ज का जो बैंड था, इसके लिए कोई भी बिड नहीं आई है। ऐसा बोला जा रहा है कि ये जो बैंड से काफ़ी महंगे हैं। 700 मेगाहर्ट्ज का बैंड 2016 में भी बिल्कुल नहीं बिका था। ऐसा बोला जा रहा है कि इनके जो प्राइसेस सेट किए हैं सरकार ने, वो प्राइसेस बहुत ज़्यादा हैं, बहुत अनरियलिस्टिक है, इसलिए कोई इनको खरीद नहीं रहा है। Spectrum Auctions क्यों कंप्लीट कराए जाते हैं? देखिए, सेलफोन और वायरलेस टेलीफोन प्रोवाइडर्स, आपके फ़ोन में जो भी सिग्नल आते हैं वो सिग्नल इन्हीं स्पेक्ट्रम बैंड्स का प्रयोग करके जो अलग-अलग टेलीकॉम प्रोवाइडर्स हैं वो आपके पास भेजते हैं।
जो एयरवेव्स होती हैं इन स्पेक्ट्रम बैंड्स की, इनमें ये सिग्नल्स होते हैं, वो सिग्नल्स आपके फ़ोन में पहुंचते हैं और तब आप उनको यूज़ कर पाते हो। ऑब्वियस सी बात है, अलग-अलग टेलीकॉम प्रोवाइडर्स के पास अलग-अलग बैंड्स होंगे। तो मान लीजिए जियो और एयरटेल के पास एक ही बैंड आ गया तो होगा ये कि दोनों की आवाज़ें एक दूसरे के साथ इंटरफेयर करने लगेंगी। इसलिए अलग-अलग बैंड्स इनको एलोकेट करना ज़रूरी है ताकि ये अपने सिग्नल्स को, अपने एयरवेव्स को अलग-अलग बैंड्स में प्रोपोगेट करें, ताकि रिलायंस जियो की आवाज़ एयरटेल और आइडिया इन सब के साथ मिसमैच ना करें। ओके, ये जो एयरवेव्स होते हैं जिनको आप स्पेक्ट्रम बोलते हो, ये यूनियन गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है। एक geographical boundaries of the country के अंदर जो भी एयरवेव्स हैं उनके ऊपर सोवरेनिटी यूनियन गवर्नमेंट की होती है। ठीक है भाई, अगर किसी टेलीकॉम कंपनी को इंफ्रास्ट्रक्चर लगा के बिजनेस सेटअप करना है तो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के ऑक्शन से वो बैंड खरीदना पड़ेगा और फिर उस बैंड को आप सब डिवाइड कर सकते हो अलग-अलग बैंड्स में। तो कॉल जाने का अलग बैंड है, कॉल आने का अलग बैंड है, ये सब मैंने इन वीडियोस में समझाया है। तो इन वीडियोस को देख लोगे तो थोड़ा बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे। जनरल स्टडीज़ पेपर 3 में साइंस एंड टेक्नोलॉजी में ये न्यूज़ आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हो। बहुत सी चीज़ें मैं आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट लेके आ रहा हूँ, NCERT 6 से लेकर 12 तक की इकॉनमी, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी। ठीक है, इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डाउट्स को जवाब दूंगा। Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ आपको Telegram Group में मिल जाएगी। Telegram Group ज्वाइन बटन और इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। फिर भाई श्रीलंका का पोर्ट प्रोजेक्ट, श्रीलंका ने लात मार के इंडिया और जापान को ईस्ट कंटेनर टर्मिनल से निकाल दिया। ठीक है भाई, अभी जब ईस्ट कंटेनर टर्मिनल से इंडिया और जापान को निकाला तो श्रीलंका को यह बात पता थी कि इसके इंटरनेशनल कॉन्सिक्वेंसेस ज़्यादा हो सकते हैं। तो at the same time Sri Lanka ने बोला कि देखिए ईस्ट कंटेनर टर्मिनल में हम आपको नहीं रख सकते। क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि जो पोर्ट यूनियन है आपका श्रीलंका का, वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे आप कह सकते हो अपोजिशन कर रहा था। ठीक है भाई, कहीं ना कहीं जो पोर्ट यूनियन है श्रीलंका का, उसका क्या है बोलना है कि भाई आप नेशनल एसेट्स को इंटरनेशनल प्लेयर्स को बेच रहे हो। ठीक है भाई, अगर ईस्ट कंटेनर टर्मिनल का जो ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट की अगर आप बात करो तो 2019 में ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट साइन हुआ था श्रीलंका, इंडिया और जापान के बीच में, जिसमें श्रीलंका की पोर्ट अथॉरिटी के पास 51% स्टेक रहेगा और जापान ऑफ इंडिया के पास मिला के रहेगा 49% स्टेक। यहाँ पे जो राजापाक्सा की सरकार थी, जब उन्होंने ईस्ट कंटेनर टर्मिनल इंडिया और जापान से छीना तो बोला कि भाई आप वेस्ट कंटेनर टर्मिनल डेवलप कर लो। अभी ईस्ट कंटेनर टर्मिनल की अगर आप बात करो दोस्तों, वो पूरा डेवलप हो चुका है, it is almost on the verge of usage. और वेस्ट कंटेनर टर्मिनल तो अभी ये बस एक आइडिया है, खाली पोर्ट पड़ा हुआ है, उसको पूरा डेवलप करना अभी बाकी है। तो श्रीलंका ने यहाँ पे एक आइडिया दिया है इंडिया और जापान को कि अगर आप वेस्ट कंटेनर टर्मिनल को डेवलप करते हो तो आपको ज़्यादा ओनरशिप दे देंगे। तो अगर इंडिया और जापान वेस्ट कंटेनर टर्मिनल को डेवलप करते हैं तो 85% स्टेक इंडिया जापान के पास रहेंगे।
वेरस ईस्ट कंटेनर टर्मिनल में 51% स्टेक श्रीलंका पोर्ट अथॉरिटी के पास थे। समझ गए? तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो वेस्ट कंटेनर टर्मिनल को लेने वाली जो बात थी, इसको इंडिया और जापान ने मान लिया है। हाई कमीशन ऑफ इंडिया ने बोला कि अदानी पोर्ट इन्वेस्ट करेगा किसमें? वेस्ट कंटेनर टर्मिनल में। अदानी पोर्ट पहले ईस्ट कंटेनर टर्मिनल में इन्वेस्ट कर रहा था, अब वो वेस्ट कंटेनर टर्मिनल में इन्वेस्ट करेगा। जो भी पैसा हमने पहले ईस्ट कंटेनर टर्मिनल में खत्म कर चुके हैं, वो पैसा श्रीलंका की सरकार हमको लौटाएगी, जो कि एग्रीमेंट से रिन्यू श्रीलंका की सरकार ने किया है। जापान अपनी तरफ से कौन सी कंपनी को डेजिग्नेट करेगा as an investor in west container terminal, इस चीज का डिक्लेरेशन अभी जापान की तरफ से आना बाकी है। ओके भाई, एक फरवरी को जो डिसीजन लिया था श्रीलंका की सरकार ने कि ईस्ट कंटेनर टर्मिनल से इंडिया जापान को निकाल देंगे, वो इसलिए लिया था क्योंकि पोर्ट वर्कर यूनियंस और सेक्शंस ऑफ द क्लर्जी बहुत ज़्यादा अपोजिशन कर रहे थे इंडिया का इन्वॉल्व होना किसमें, ईस्ट कंटेनर टर्मिनल में। तो फॉरेन इन्वॉल्वमेंट के चलते बहुत सारे श्रीलंका के नेशनल एसेट्स चाइना के कब्जे में तो जा ही चुके हैं। तो यहाँ पे इन लोगों का ये बोलना है कि आप और सारे एसेट्स अब चाइना के अलावा इंडिया और जापान को दे रहे हो, तो उसके चलते श्रीलंका इस डिसीजन से पीछे चली गई है। लेकिन श्रीलंका ने at the same time west container terminal को ऑफर कर दिया है इंडिया जापान को, जो इंडिया और जापान ने यहाँ पे एक्सेप्ट कर लिया है। यहाँ पे आपको नजर आ रहा है कोलंबो, ओके। और जैसा कि आप देख सकते हो ये है इंडिया, इधर है श्रीलंका। इसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन आप बिल्कुल देख सकते हैं, इंडियन ओशन है जो कि कहीं ना कहीं मेडिटेरेनियन सी, अटलांटिक ओशन, और अगर आप ईस्ट में चले जाओगे तो पैसिफिक ओशन के साथ जुड़ा हुआ है। तो एक बहुत स्ट्रेटेजिक लोकेशन है श्रीलंका की, इसलिए यहाँ पे वेस्ट कंटेनर प्रोजेक्ट में भी इन्वेस्ट करने का डिसीजन लिया है इंडिया और जापान ने। तो जनरल स्टडीज पेपर थ्री में रीजनल ग्लोबल ग्रुपिंग्स के अंदर, फिर इंडिया नेबरहुड रिलेशंस के अंदर और इंडिया के इंटरेस्ट को लेके जनरल स्टडीज पेपर टू में न्यूज़ आपको काम आ सकती है। नेक्स्ट न्यूज़ है फिर भाई लोकसभा टीवी को राज्यसभा टीवी के साथ मर्ज किया जा रहा है और एक नाम दिया जा रहा है Sansad TV. मैं आपको पहले बता दूं कि एक टीवी किया जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि लोकसभा की प्रोसीडिंग्स को राज्यसभा की प्रोसीडिंग्स को लाइव कवर किया नहीं जाएगा, बिल्कुल ये लाइव कवर किया जाएगा। हालांकि पहले लोकसभा टीवी में आपको पहले लोकसभा टीवी लिखा दिखता था और राज्यसभा टीवी में राज्यसभा टीवी लिखा दिखता था, अब दोनों में आपको Sansad TV लिखा हुआ नजर आएगा। तो भाई दो साल के काम के बाद फाइनली ऐसा लग रहा है कि लोकसभा टीवी राज्यसभा टीवी का मर्जर फाइनलाइज हो जाएगा और एक एंटिटी इनको गवर्न करेगी और वो है Sansad TV. एक मार्च को retired IAS officer Ravi Kapoor को अपॉइंट किया गया है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ऑफ किसका, Sansad TV. नवंबर 2019 में क्या हुआ कि भैया लोकसभा स्पीकर ओम बिरला और राज्यसभा के चेयरमैन वेंकैया नायडू, ठीक है ना, इनके बीच में बातचीत हुई। इस बातचीत के बाद एक कमेटी बनाई गई जिसको हेड कर रहे थे प्रसार भारती के चेयरमैन सूर्य प्रकाश जी। इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट सबमिट की फरवरी 2020 में। अभी के लिए जो रिपोर्ट सबमिट हुई है उसको तीन अलग अलग सब कमेटीज देख के बातचीत कर रही हैं। अगर आपको मैं बता दूं तो सूर्य प्रकाश कमेटी अलग अलग मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से भी मिली है और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने साफ साफ बोला है कि लोकसभा टीवी की जो लाइव टेलीकास्ट होता था और राज्यसभा के टीवी का जो लाइव टेलीकास्ट होता था ये बंद नहीं होना चाहिए और वो बंद नहीं होगा। बस लॉजिक यहाँ पे ये है कि लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी में केवल पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स को दिखाया जाता है। आइडिया ये है Sansad TV का कि लोकसभा टीवी में और राज्यसभा टीवी में पार्लियामेंटेरियंस बैक एंड में कैसे काम करते हैं, यानी कि पार्लियामेंट्री कमिटीज कैसे काम करती हैं, ठीक है। पार्लियामेंट में इन पार्लियामेंट्री कवरेज के बाद पार्लियामेंट्री सेशंस के अलावा और क्या-क्या होता है उसको भी इन टीवीज के थ्रू कवर किया जाएगा। जब पार्लियामेंटेरियंस और पार्लियामेंट सेशन में नहीं होते हैं तब पार्लियामेंट कैसे काम करती है, उनकी कमिटीज कैसे काम करती है, उनके ऑफिसर्स कैसे काम करते हैं, ये सब भी इस टीवी में दिखाया जाएगा। तो पार्लियामेंट में जनरल स्टडीज पेपर टू ये चीज आपको काम आएगी। Next news, NASSCOM launches programme to accelerate artificial intelligence led innovation in India. National Association of Software and Service Company NASSCOM ने क्या लॉन्च करना है? Artificial intelligence game changers programme in India. ठीक है भाई, ये गेम चेंजर्स प्रोग्राम क्यों लॉन्च कर रहा है नास्कॉम? देखिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लेड इनोवेशन को इंडिया में प्रमोट करना है और इसके लिए नास्कॉम एक और इनोवेशन पार्टनर के साथ पार्टनरशिप करेगा जिसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट। और ओवरऑल ये जो मिशन है इसको लॉन्च किया जाएगा under artificial intelligence for India mission. तो बेसिकली इम्पैक्टफुल और स्केलेबल आर्टिफिशियल बेस्ड इनोवेशन है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बेसिस पे आगे आने वाले समय में इनोवेशन किया जा सके, इसलिए नास्कॉम ने और माइक्रोसॉफ्ट ने यहाँ पे हाथ मिलाया है ताकि artificial intelligence game changers programme को डेवलप किया जा सके। तो याद रखिएगा, artificial intelligence game changers programme कौन से दो प्लेयर यहाँ पे प्रमोट कर रहे हैं बता दिया। सारे की सेक्टर्स में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को एसोसिएट एसोसिएट करके, एसिमिलेट करके इनोवेशन को प्रमोट करने की कोशिश है। आगे क्या बताया जा रहा है, ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लेड प्रोग्राम है ये इनोवेटर्स की मदद करेगा, ठीक है भाई, सक्सेसफुल एआई इंप्लीमेंटेशन में। कैसे, कब? Experience AI summit of NASSCOM. तो अगर आपसे पूछे कि एक्सपीरियंस एआई समिट कौन कंडक्ट करवाता है तो बता दीजिएगा नास्कॉम कंडक्ट करवाता है। ये जो एक्सपीरियंस एआई समिट है, this is one of the largest AI summits in India, ये याद रखिएगा। इस समिट में एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जाएगा स्टार्टअप्स को, एकेडमिया को, गवर्नमेंट को, एंटरप्राइजेस को, एनजीओ को, ताकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फील्ड में अगर इन लोगों ने कुछ भी काम किया है, कोई भी प्रोडक्ट बनाया है, किसी भी चीज़ का सॉल्यूशन निकाला है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, तो उस सॉल्यूशन को ये लोग एक्सपीरियंस एआई समिट में सामने प्रस्तुत कर सकते हैं। और अगर पसंद आया नास्कॉम को और माइक्रोसॉफ्ट को, तो कहीं ना कहीं ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन उस एकेडमिया, स्टार्टअप, गवर्नमेंट, एंटरप्राइजेस की मदद करेगा उस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को आगे ले जाने में।
इससे होगा क्या? तो भैया आर्टिफिशियल इनोवेशन की रीच और इम्पेटस बढ़ेगा इंडिया में। ओके भाई, artificial innovation, artificial intelligence based innovations आगे लेके आए जाएंगे। ठीक है भाई, कहीं ना कहीं इंडिया एक ग्लोबल पावर हाउस बनेगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लेड इनोवेशन में। आगे बात करते हैं किसकी, नासकॉम की। नासकॉम क्या है? National association of software and service companies. ये एक नॉन गवर्नमेंटल ट्रेड एसोसिएशन है और एडवोकेसी ग्रुप है इंडिया में। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और बीपीओ इंडस्ट्री पे फोकस करता है। बीपीओ मतलब कॉल सेंटर्स। ओके, 1988 में नासकॉम को स्टैब्लिश किया गया था। उस समय पे इसने अपना एक प्रोग्राम चालू किया था जिसका नाम था 10,000 स्टार्टअप्स प्रोग्राम इन 2013। क्या काम था इसका? इसका काम था कि अगले 10 सालों में 2023 तक 10,000 स्टार्टअप्स को शुरू करेंगे सॉफ्टवेयर के फील्ड में, सर्विसेज के फील्ड में। और इस टारगेट को मीट करने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बेटर अपॉर्चुनिटी नहीं हो सकती। जनरल स्टडीज पेपर 3 में investment models, science and technology, achievements of Indians in science and technology, indigenisation of technology, developing new technology, हर जगह पे ये वीडियो आपको काम आएगी, यानी न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं Himalayan serow spotted in Assam. एक हिमालयन मैमल जो कि गोट और एंटीलोप के बीच का दिखता है, कहीं ना कहीं वो आसाम में पाया गया है। ओके, इसका नाम क्या है? इसका नाम है हिमालयन सीरो। 950 स्क्वायर किलोमीटर का जो मानस टाइगर रिजर्व है, 3 दिसंबर को ये जो गोट एंटीलोप है ये यहाँ देखने को मिला है। नॉर्मल कर ये गोट एंटीलोप इस इलाके में देखने को मिलता नहीं है मानस टाइगर रिजर्व में, बट देखने को मिला है। ये एक हाई एल्टीट्यूड ड्वेलर है, 2000 से 4000 मीटर अबव सी लेवल पाया जाता है। कुत्ते इसको दौड़ा रहे थे वाइल्ड डॉग्स, तो कहीं ना कहीं ये देखने को मिल गया। इसकी फोटो आपको कुछ यहाँ पे नजर आएगी हिमालयन सीरो की। आईयूसीएन रेड लिस्ट में वुलनरेबल कैटेगरी में आता है ये। तो आप बोलोगे कि भाई यहाँ कैसे मिल गया? देखिए ये मानस टाइगर रिजर्व इस कंट्री जस्ट ये बिल्कुल बगल में है 1057 स्क्वायर किलोमीटर के रॉयल मानस नेशनल पार्क। ये जो रॉयल मानस नेशनल पार्क है भूटान में है। तो इस भूटान वाले पार्क में ये हिमालयन सीरो बहुत पाए जाते हैं, बट इंडिया के तरफ का जो मानस टाइगर रिजर्व है यहाँ नहीं पाए जाते। तो मानस टाइगर रिजर्व में अगर ये स्पॉट हुआ है तो कहीं ना कहीं हम इससे ये इन्फर कर सकते हैं कि रॉयल मानस नेशनल पार्क और मानस टाइगर रिजर्व जो इंडिया की साइड पे, इन दोनों की कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है। कहीं ना कहीं टाइगर रिजर्व की जो हेल्थ है वो इंप्रूव हो रही है, क्योंकि पहले इस प्रकार के जानवर इधर देखने को मिलते नहीं थे। इंडिपेंडेंस के पहले और उस समय के लगभग पे ये जो जानवर थे ये इन इलाकों में इसलिए भी नहीं पहुंच पाते थे क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे हंटर्स पाए जाते थे। अब कहीं ना कहीं बेटर प्रोटेक्शन, बेटर कंजर्वेशन के एफर्ट्स जा रहे हैं केंद्र की सरकार की तरफ से, स्टेट की सरकार की तरफ से, इसीलिए इस प्रकार के जानवर अब यहाँ पे स्पॉट होने लगे हैं।
केवल इस हिमालयन सीरो की बात नहीं है, ब्लैक नेक्ड क्रेन भी अभी रिसेंटली मानस टाइगर रिजर्व में देखने को मिला है। उसके बाद बात की जाए तो ये जो ब्लैक नेक्ड क्रेन है, this was spotted on 10 January and 18 February. Okay, ये जो बर्ड नेट क्रेन है इसको जो बुद्धिस्ट हैं वो काफ़ी मानते हैं, जो कि तवांग रीजन में रहते हैं। फिर ये मानस टाइगर रिजर्व वाले इलाके से वाइट बेलिड हैरो भी देखने को मिला है। ओके, वाइट बेलिड हैरो की अगर आप बात करो तो कुछ इस प्रकार का देखने को लगता है ये वाइट बेलिड हैरो। फिर आप बात करो तो मैंडरिन डक, मैंडरिन डक जो कि पिछले 118 सालों में आसाम में नहीं देखी गई है, वो देखने को मिली है मागुरी मोपा मोतापुंग वेटलैंड में, आसाम के डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क के पास। तो ये जो मैंडरिन डक है वो कुछ इस प्रकार से देखने को मिलती है। तो ये Himalayan serow, mandarin duck, white bellied heron, ये सब रिसेंटली आसाम में स्पॉट हुए हैं। Mandarin duck Dibru Saikhowa national park के पास स्पॉट हुई और व्हाइट बेलिड हेरो और Himalayan serow Manas tiger reserve के पास स्पॉट हुए हैं। तो ये नाम अपने जहन में रखिए, यूपीएससी के प्रीलिम्स में ये नाम आपको नजर आ सकते हैं, क्योंकि इस प्रकार के जानवर जो कि हमारी बायोडाइवर्सिटी और कंजर्वेशन से रिलेटेड है, इनके नाम अक्सर कर यूपीएससी अपने एमसीक्यूज में अलग-अलग प्रकार से पेश करता है। अब किस प्रकार से वो सामने आपके लाएगा वो एक अलग बात है। आप न्यूज़ के टच में रहिए और वहां पे अपने इंटेलिजेंस से क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा। बायोडाइवर्सिटी और एनवायरनमेंट में ये चीज़ आपको काम आएगी। फिर आज की फाइनल न्यूज़, यूरोपियन और यूनियन और यूएस ने फिर से सैंक्शंस लगा दिए हैं एलेक्सेई नवेल्नी के ऊपर। एलेक्सेई नवेल्नी के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं एलेक्सेई नवेल्नी के ऊपर, ये इस वीडियो का थंबनेल है, Alexei Navalny and the recent case of his poisoning. ठीक है, 13 मिनट की वीडियो है। Why Kremlin fears Alexei Navalny, आज से 4-5 महीने पहले जब एलेक्सेई नवेल्नी का नाम उठना शुरू हुआ था उसी समय पे मैंने ये वीडियो बना दी थी। अब रिसेंटली ब्रूसेल्स ने, जो कि यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर है, वॉशिंगटन जो कि यूएसए का हेडक्वार्टर है, वहां पे कहीं ना कहीं ये जो सैंक्शंस लगाए गए हैं ब्रूस, ब्रूसेल्स और वाशिंगटन के द्वारा, यानी यूरोपियन यूनियन और यूएसए के द्वारा, ये कुछ रशियन ऑफिशियल्स के ऊपर लगाए गए हैं। जैसे कि रशिया की इन्वेस्टिगेटिव कमेटी के head Alexander Bastrykin, prosecutor general Igor Krasnov, head of national guard Viktor Zolotov, head of federal prisoners service Alexander Kalashnikov, इन सब के ऊपर यहाँ पे सैंक्शंस लगाए हैं यूरोपियन यूनियन ने और रशिया ने। किस लिए? For their role in arbitrary arrest, prosecution and sentencing of Alexei Navalny. ठीक है भाई, इनका ये बोलना है कि ये वो लोग हैं जो कि पीसफुल प्रोटेस्ट को नहीं होने देते हैं रशिया को, एलेक्सेई नेवलनी को मारने की कोशिश कर रहे हैं।
और यहाँ पे जो यूएस ट्रेजरी स्टेट और कॉमर्स डिपार्टमेंट ने जो सैंक्शंस लगाए हैं, ये थोड़े ज़्यादा स्ट्रिक्ट सैंक्शंस हैं। इनका साफ साफ बोलना है कि नवेल्नी को रशिया की इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज ने मारने की कोशिश की है। इस बात को कहीं ना कहीं हंस के पुतिन ने क्या बोला, पुतिन ने मॉक करके मजाक उड़ाते हुए बोला है कि अगर रशियन गवर्नमेंट और रशिया की इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी अगर ये चाहती होती कि अलेक्सेई नवेल्नी मर जाए तो अलेक्सेई नवेल्नी कब का मर जाता। यहाँ पे साफ साफ ये बात बोली है। फिर भाई रशिया को पनिश करने के लिए जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन है, इन्होंने कुछ खासा इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन को भी डीक्लासीफाई किया है, जिसमें साफ-साफ ये बोला गया है कि जो रशिया की फेडरल सिक्योरिटी सर्विस है, जिसको आप एस एफ एस बी भी बोलते हो, इस एफ एस बी ने एक असैसिनेशन अटेम्प्ट लिया था किसके ऊपर, नवलनी के ऊपर, जिसको, जिसके थ्रू उसे पॉइजन करने की कोशिश की गई थी नोविचोक नर्व एजेंट के द्वारा। नोविचोक नर्व एजेंट याद रखना काफी न्यूज में रहा है, किसी पीसेस के वन लाइनर में आपके सामने आ सकता है। यूएस ने कुछ और सात सीनियर रशियन ऑफिशियल्स के ऊपर सैंक्शन लगाए हैं, उनके नाम अभी यूएस ने रिलीज नहीं किए हैं। ये जो सैंक्शंस लगाए गए हैं ये किस एक्ट के अंदर लगाए गए हैं, chemical and biological weapons control and warfare elimination act के अंदर। और यहाँ पे साफ-साफ कुछ नए एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस भी लगाए हैं यूएस ने। यूएस ने बोला है कुछ ऐसा सामान, कुछ ऐसे एजेंट्स, कुछ ऐसा मटेरियल जो कि बायोलॉजिकल एजेंट्स को बनाने में प्रयोग किया जा सकता है या फिर बायोलॉजिकल एजेंट या केमिकल प्रोडक्शन में प्रयोग किया जा सकता है, इस प्रकार के एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस भी यूएस की तरफ से लगाए गए हैं। यानी कि वो मटेरियल्स जिनका प्रयोग बायोलॉजिकल एजेंट्स या केमिकल एजेंट्स को बनाने में इस्तेमाल किया जा सकता है, वो एजेंट्स अब यूएस से रशिया में एक्सपोर्ट नहीं होंगे। और कुछ रशियंस के ऊपर यहाँ पे वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस भी लगाए गए हैं बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा। लेकिन अब पुतिन जैसे इंसान को इस प्रकार के रिस्ट्रिक्शन से हरा पाना या डरा पाना बहुत मुश्किल है। एक समय पे Vladimir Putin was the strongest man on this planet. तो देखते हैं कि इन सैंक्शंस का कितना फर्क आता है रशिया के ऊपर, आगे आने वाले समय में पता चलेगा। जनरल स्टडीज पेपर टू में इंटरनेशनल रिलेशंस में चीज़ काम आएगी। जनरल स्टडीज पेपर वन में current events of national and international importance में न्यूज़ आपको काम आएगी। So thank you for watching this video friends. I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। Have a great day, good bye. Video को लाइक और शेयर जरूर कर देना।